the age of Sita is 8 year more than twice the age of Sonu if after n year the age of Sita will be twice the age of Sonu then the value of n is चलिए शुरू करते हैं इस question को तो ना तो हमें Sita की प्रेजंटेज मालू में और ना ही हमें Sonu की प्रेजंटेज मालू में मैं Sonu की प्रेजंटेज को X माल लेता हूं let the present age of Sonu be X तो मैंने Sonu की प्रेजंटेज को X years माल लिया है the age of Sita is 8 year more than twice the age of Sonu तो अब मैं Sita की प्रेजंटेज लिख रहा हूं Sita's present age तो बोला गया है कि जो Sita की प्रेजंटेज है वो Sonu के twice से 8 ज्यादा है तो Sonu की age X है इसका twice करेंगे तो आपको 2X मिलेगा और उससे भी age ज्यादा है मतलब 2X plus 8 years this is the age of Sita I hope this is clear अब इन्होंने बात की है N years के बाद तो N years के बाद हम Sonu की age पता कर लेते हैं और Sita की age पता कर लेते हैं in N year in N year अब N year के बाद मैं देखता हूँ Sonu की age कितनी होगी और Sita की age कितनी होगी Sita की age कितनी होगी इसको समझना बड़ा असान है imagine के आपकी age 15 है तो अगर मैं आपसे ये पूछूँ के आपकी age क्या होगी 2 साल के बाद तो आप बोलोगे 15 plus 2 17 मतलब जितने time के बाद जितने years के बाद मैं आपकी age पूछता हूँ आपसे आप वो number वो year उसमें add कर देते हैं तो फिलाल हमें इन दोनों की age find कर रही है N years के बाद N years के बाद तो N years के बाद इनकी age वही होगी जो present में N add करने पर value मिनती है तो present value अब present age Sonu की X है तो N years के बाद जो उसकी age होगी वो होगी X plus N और सीता की present age 2X plus 8 है जो उसकी age N years के बाद होगी वो होगी 2X plus 8 plus N This is the age of Sita after N years and this is the age of Sonu after N years अब इसमें कुछ relation given है क्या relation given है बोला गया है कि जो सीता की age है वो Sonu की age का twice है सीता की age Sonu की age का twice है तो मैं इस statement की help से एक equation बना लूँगा सीता की age Sonu की age का twice तो आप देखें जो सीता की age आपने find की है वो है 2X plus 8 plus N और जो Sonu की age है वो है X plus N मैं सीता की age लिग देता हूँ एक तरफ and sonu की age लिख देता हूँ एक तरफ क्योंकि सीता की age twice है इसलिए मैं sonu की तरफ 2 से multiply कर देता हूँ हो सकता है आपको यह थोड़ा weird लगे लेकिन आप समझो हमाल लेते हैं दो लोग है जिसमें से 1 की age 20 है और दूसरे की age 10 है तो अगर मैं आप से यह पूछूंगे कि 2 times मतलब twice किसकी age है तो यह जो पहला बंद है ना इसकी age दूसरे बंदे के twice है है तो इस पहले बंदे की age twice लेकिन multiply करेंगे हम दूसरे को ताकि यह equation मन जाए equation में दोनों side equal होना ज़रूरी है आई होप समझ में आ गया होगा तो है तो सीता की age twice लेकिन हम multiply करेंगे दूसरी तरफ ताकि यह equal रहा है अब इसे मैं simplify करता हूँ 2x plus 8 plus n is equals to 2x plus 2n 2x and 2x cancel हो गया है 8 is equals to 2n minus n तो n की value हो जाएगी 8 हमें n की value find करनी थी n की value 8 है आई होप यह clear है if there is any kind of confusion please write in the comment section thank you